Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to 100 days of JavaScript. जी हाँ गाइस, तो ये 100 दिन जो आने वाले नेक्स्ट 100 डेज है उसमें हम JavaScript को सिर्फ पढ़ेंगे नहीं बल्कि every day we will solve the interview questions and उसको हम टैकल करेंगे कि इसको हम किस तरीके से कर सकते हैं। क्योंकि आप में से बहुतों को एक प्रॉब्लम आती है कि हमें बेसिकली हमारा जो लॉजिक है वो बिल्ड नहीं हो रहा। तो फाइनली गाइस अब ये जो सीरीज है 100 डेज ऑफ JavaScript जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ एवरीडे एक एक इंटरव्यू क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, easy then intermediate and advance. तो बेसिकली इस तरीके से ग्रेजुअली वो अपग्रेड होता जाएगा। तो गाइस इससे होगा ये कि गाइस आपकी जो थिंकिंग कैपेबिलिटी वो तो इंक्रीज होगी होगी, साथ ही साथ आपका जो लॉजिक बिल्डिंग है वो उसमें भी बहुत ज्यादा हेल्प होगा। एंड I know guys आपको एक मोटिवेशन चाहिए था कि भाई कोई तो एक ऐसा बंदा आ जाए या कोई तो एक ऐसा लाइक सोर्स हमें मिले जहां से मैं एवरी डे एटलीस्ट आधा घंटा या पंद्रह मिनट या दस मिनट में JavaScript का एक इंटरव्यू क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकूं आने वाले नेक्स्ट हंड्रेड डेज के लिए। तो गाइस ये बहुत ही ज्यादा औसम होने वाला, तो मैं चाहता हूँ इस जर्नी में आप मेरा साथ दीजिए। हम सब मिलकर next hundred days every day evening में गाइस मैं वीडियो अपलोड करूंगा जहां पे हम डेली एक एक इंटरव्यू क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। So guys are you excited? Because I am super excited. And आपके मन में कुछ भी डाउट हो interview question related, let me know in the comment section. So guys so I hope guys आप लोगों को बहुत ही ज्यादा कुछ सीखने मिलेगा। तो प्लीज गाइस सपोर्ट कीजिएगा, ये जो सीरीज है इसको अपने दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिए ताकि सब तक ये पहुंचे, सब JavaScript को प्रैक्टिस कर सके। वीडियो को लाइक एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा। एंड हाँ, बहुत जल्द रिएक्ट सीरीज आने वाला है, जस्ट वेट, you know जैसे इनका वर्जन 19 लॉन्च होता है हम इसको स्टार्ट करने वाले। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के हमारा 100 डेज ऑफ JavaScript स्टार्ट करते हैं। सो गाइस बिना ज्यादा बोले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन जल्दी से उससे पहले बताना चाहूंगा world best JavaScript course part one, part two and then e commerce final mega project जो है मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अभी तक चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ उसको कीजिएगा, क्योंकि अगर आप उसको कर लेते हो मैं ये समझूंगा कि ये सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस आप बहुत ईजिली कर पाओगे। ठीक है या गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देख लीजिए पहला क्वेश्चन क्या है गाइस, राइट आप, आप देख सकते हो, write a function find longest word that takes a string as input and returns the longest word in the string. Okay, uh, if there are multiple longest words, return the first encounter. तो मैं बताना चाहूँगा गाइस ये जो 100 डेज ऑफ JavaScript वाला कोड है, आई मीन ये जो सीरीज है, यहाँ पे फिलहाल इनिशियल जो कुछ दिन होंगे 10 15 20 दिन आपको थोड़े इजी क्वेश्चन ही देखने मिलेंगे, मे बी 40 दिन तक भी हो सकता है, बट हम धीरे धीरे इसको ग्रेजुअली you know जो लेवल है हार्डनेस का वो हम बढ़ाते जाएंगे। ठीक है, बट एटलीस्ट जो भी हो अभी आप इसको देखिए ध्यान से एंड I hope ये आप समझ गए कि क्या हो रहा है यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि हम आपको एक इतने सारे लाइक एक सेंटेंस देंगे या वर्ड्स देंगे मल्टीपल, बेसिकली एक स्ट्रिंग होगा वो, जिसमें आपको ये फाइंड आउट करना है कि सबसे लॉन्गेस्ट वर्ड्स कौन सा है। एंड अगर लेट से कि जो लॉन्गेस्ट वर्ड अगर मल्टीपल होंगे तो उसमें से जो सबसे पहले एनकाउंटर मतलब जो सबसे पहले आ गया उसको आप रिटर्न कर दो। समझ गए ना, ये फॉर एग्जाम्पल ये हमारा फंक्शन है और उसके अंदर हमने ये आर्गूमेंट पास कर दी, तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है technical JavaScript, I guess it's a JavaScript. तो JavaScript सबसे, बेसिकली इसका जो लेंथ है जे ए वी ए एस, तो ये सबसे ज़्यादा है, तो ये हमें रिटर्न होना चाहिए, सिंपल, ठीक है, ऑलराइट। तो अब हमें क्वेश्चन लिखना है, देखो तो गाइस कुछ कांस्टेंट दिया उसको भी हम एक बार देख लेते हैं। The input string में contain alphabetic character, digit, space और पंक्चुएशन, ठीक है, कोई नहीं। स्ट्रिंग नॉन एम्प्टी होना चाहिए। द इनपुट स्ट्रिंग में कंटेन्स मल्टीपल वर्ड्स, ठीक है, ये नॉर्मल है। ओके, नोट्स दिया है वो देख लेते हैं। बताया कि अगर इनपुट का स्ट्रिंग एम्प्टी रहेगा या ओनली वाइट स्पेस वो कंटेन करता है, then function should return a false value, या सिंपल फॉल्स है ना। Then the function should ignore the leading and the trailing white spaces and when determining the long, ठीक है, मतलब इनिशियली एंड then and का जो वाइट स्पेस है वो उनको नहीं चाहिए, वो हम पहले ही टैकल कर लेंगे, ठीक है। So guys this is the chance, pause the video right now, अब भी आपको वीडियो पॉज करना है एंड खुद से आपको ट्राई करना है। एंड अगर नहीं आइडिया समझ में तो ये वाला जो JavaScript Course Part 1 है इसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। यहाँ पे अब ये हो रहा है कि हमें एक एक वर्ड को कंपेयर करना है एंड ये चेकआउट करना है कि किसका लेंथ सबसे ज़्यादा है या कौन सबसे लॉन्गेस्ट है। And when it comes to your compare, एक दूसरे के साथ कंपैरिजन करना है ना, तो अब आप ये सोचिए कि हम क्या ही कर सकते हैं। वी हैव दिस स्ट्रिंग है ना, आप सोचो कि स्ट्रिंग में कोई कंपैरिजन फंक्शन था हमारे पास या नहीं, आपको ये सोचना होगा। देन आपको ये सोचना है कि अगर स्ट्रिंग में कोई कंपैरिजन फंक्शन हमने नहीं पढ़ा तो हमने क्या पढ़ा फिर, आई मीन <laughs> कि ऐसा कौन सा टॉपिक है। Let's say we have a JavaScript, क्या JavaScript में कंपैरिजन फंक्शन है? परफेक्ट, या we have a comparison function in JavaScript, I mean in array, तो उसको चेकआउट कर लेते हैं, ठीक है। अब ये तो स्ट्रिंग है, कंपैरिजन फंक्शन तो एरे में है, क्या करें हम? तो गाइस स्ट्रिंग को अब हम एरे में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले const we have this find longest word, आप ट्रेडिशनल फंक्शन चलाओ या ये फैट एरो करो, बात एक ही है, एस टी आर कर देता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले तो ये जो एक कांस्टेंट है कि भाई एम्प्टी नहीं होना चाहिए और अगर वाइट स्पेस है तो रिटर्न फॉल्स वो कर देते हैं, है ना। तो string S T R basically trim, if you remember trim basically leading and then trailing, जो स्टार्टिंग एंड देन जो लास्ट का वाइट स्पेस है उसको हटा देगा, डॉट अगर हम लेंथ कर दे, ठीक है, उसको हटाने के बाद जो उसकी लेंथ अगर it's triple equal to zero then return false, खत्म। चलो ये एक, ये जो दोनों था ये तो खत्म हो गया इसी में ही। अब बस हमें ये देखना है कि हम कैसे पता लगाए गाइस, एक सेकेंड में इसको जूम भी नहीं कर पा रहा हूँ, चलो ठीक है। अब हम कैसे पता लगाए कि लॉन्गेस्ट वर्ड कौन सा है, तो सबसे पहले तो मुझे इसको एरे में कन्वर्ट करना है। लेट, लेट भी क्या करना है, एस टी आर को ही एस टी आर ए आर कर देता हूँ, S T R dot split, ठीक है, मैंने स्प्लिट कर दी। अब इसको मैंने अगर स्प्लिट कर दी तो ये दिख कैसा रहा होगा, आपके मन में आ रहा होगा ना सवाल तो, है ना। तो मैंने कोड रनर की मदद से इसको रन की, इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ। सो यू कैन सी कि मुझे एरे मिल गया। ये अनडिफाइंड आ रहा है बिकॉज मैं कुछ रिटर्न नहीं कर रहा हूँ इस फंक्शन से, एंड ये कंसोल डॉट लॉग है इसलिए। तो अब मुझे ना क्या करना है, यहाँ पे एक इस तरीके से रख देना है। द मोमेंट स्प्लिट मेथड के अंदर मैंने बेसिकली एक डबल कोट्स दे दी। तब आप देखना क्या होता है गाइस, कुछ वो ऐसा हो गया। अब इसको तो मैं कंपेयर चाह के भी नहीं कर सकता, राइट। क्या कंपेयर करूँगा, तो इंडिविजुअल्स है। मुझे वर्ड्स मतलब जैसे ये एक मेरा एलिमेंट, ये मेरा दूसरा एलिमेंट, ये मेरा तीसरा एलिमेंट, मुझे ये चाहिए। तो आपको एक स्पेस देना है। Now what you are saying is कि ये जो स्ट्रिंग है, ये जहाँ जहाँ आपको स्पेस दिख रहा है उसके बेस पे उसको स्प्लिट कर दो। स्प्लिट मतलब अलग कर दो, है ना, अलग कर दो। जैसे कुछ भी होगा, इसको मैंने बीच से फाड़ा, अब मैंने दो कर दिया, इट्स ए स्प्लिट, है ना। बस उसी तरीके से यहाँ पे अब मैं स्पेस दे दी मैंने, मतलब अब देखना क्या होता है। तो अब नाउ ये एक एक इंडिविजुअल एरे बन जाएंगे और आपको मतलब मज़ा आ जाएगा। देखो, so now guys you can clearly see, एक सेकेंड, आप बहुत क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमें चाहिए था मिल गया, ठीक है। अब मैं इंडिविजुअली इसको, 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 इन सबको मैं कंपेयर कर सकता हूँ, राइट। सो गाइस अब बस हमें कंपैरिजन फंक्शन चलाना है क्योंकि एरे मुझे मिल गया है, ठीक है। अब कंपैरिजन फंक्शन बहुत ज़्यादा ईजी है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसमें इतना कुछ समझाने वाला है ही नहीं। तो ये जो आपका होगा S T R A R R, है ना। एक काम करता हूँ इसे थोड़ा सा वेट सा लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों, तो भी लेट्स गो विथ वर्ड्स, है ना। वर्ड्स जो था डॉट, आपको सॉर्ट मेथड यूज़ करना है। सो गाइस इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ एंड यहाँ पे जाके इसको मैं रन करता हूँ, ठीक है। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि इसको अगर मैं रन करता हूँ तो मुझे ये देखो सॉर्टिंग हो चुका है बेसिकली। आपको थोड़ा सा वेट लग रहा होगा कि ये किस तरीके का सॉर्ट हो रहा है, बट हाँ गाइस ये सॉर्ट हो चुका है। अगर आप ध्यान से देखोगे इनिशियली ये जो मेरे को स्टार्टिंग के तीन बेसिकली एलिमेंट्स मिल रहे हैं कुछ ये वाले, तो आप देखो it's a T T and then W and then again वो C J O and then Y. ये बेसिकली अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अगर हम लास्ट के ये चार देखते हैं, यू नो, अगर हम लास्ट के ये चार देखें, ये तो आप कहते हो कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सी सबसे पहले आता है, देन जे आता है, then we have a O and then we have a Y. तो ये एकदम परफेक्ट है। कभी भी आप सॉर्ट मेथड यूज़ करते हो तो जो भी वर्ड्स हो उसको आप भूल जाओ, खाली उसका ये जो फर्स्ट कैरेक्टर है ना, बस आप उसको ध्यान में दीजिए। अगर आप उसको ध्यान में देते हो तो अब आप देखिए ना C J O Y perfect, but वहीं पे ही ऊपर मुझे टी टी डब्ल्यू है। अब अगेन हाँ फिर से आप इसको भी भूल जाओ। तो गाइस अगर आप देखते हो अगेन तो ये एकदम परफेक्ट है, लाइक डब्ल्यू के पहले टी आता है, right. So this is it guys, इसने हमें सॉर्ट करके दिया है in ascending order, not based on A B C D, बल्कि बेस्ड ऑन यूनिकोड वैल्यूज। अभी यूनिकोड वैल्यूज क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको दिमाग में रखना है कि सॉर्ट जो भी बेसिकली uh, जब भी आप सॉर्ट मेथड यूज़ करते हो तो ये गाइस आपका जो यूनिकोड वैल्यूज है, जो भी वर्ड उसका जो फर्स्ट लेटर उसके बेस पे ये सॉर्ट कर रहा है इन अ असेंडिंग ऑर्डर। मैं अगर यहाँ पे दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे यूनिकोड वैल्यू रखा है from capital A to Z and then small A to Z. And ये जो कैपिटल ए टू जेड होता है वो सबसे पहले आता है एंड देन जो आफ्टर स्मॉल वाला जो ए टू जेड है वो बाद में आता है। तो फिलहाल इनका पता नहीं क्या है, ये गूगल क्रोम का ऐसे दिखता नहीं है, बट अगर मैं ऐसे करता हूँ तो तब आपको दिखाई दे रहा होगा। देखो अगर आप ध्यान से देखते हो यहाँ पे तो see this is our T, right. तो जो स्मॉल टी है वो तो 116 है, बट जो कैपिटल वाला जो टी है वो आप देखो तो 84 है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा कैपिटल लेटर है अगर उसको मैं आपको दिखाऊं तो वो स्टार्ट होता है फ्रॉम 65 एंड देन एंड होगा आपका जेड, ये यहाँ पे आप देख सकते हो 90। तो जो कैपिटल जेड है उसका यूनिकोड वैल्यू कितनी है 90, लेकिन वहीं जो हमारा स्मॉल ए है अगर आप ध्यान से देखोगे तो उसका एक कितना है गाइस यूनिकोड, इट्स 97। तो बाय डिफॉल्ट हमें ये पता चल रहा है कि जो कैपिटल ए टू जेड है उसकी यूनिकोड वैल्यू क्या है, स्मॉल ए टू जेड के मुकाबले कम है। तो नो मैटर व्हाट, जब भी अगर आप सॉर्ट करने जाओगे तो जो कैपिटल लेटर है फर्स्ट वाला जो भी कैपिटल होगा वो सबसे पहले आएगा क्योंकि उनकी वैल्यू कम है, एंड देन उसके बाद जो small A B C D वो सॉर्ट होंगे। सो गाइस ये जो यूनिकोड के बेस पे आपका ये सॉर्ट हो रहा है, that is the reason why क्यों आपको वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, क्यों आपको स्टार्टिंग के टी टी डब्ल्यू फिर सी आ गया। आप सोच रहे हो ये क्या हो गया, सी से पहले डब्ल्यू तो नहीं आना चाहिए था, बट टी कैपिटल है एंड देन डब्ल्यू भी कैपिटल है, तो जो ये कैपिटल थे वो सॉर्ट हो गए। उसके बाद अब ए बी सी डी करके सी आएगा, फिर जे आएगा, फिर ओ आएगा एंड देन फिर वाई आएगा। तो परफेक्ट, ये हमारा काम हो गया। आप समझे ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ऑलरेडी मैं अपने वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स में इसको भी मैं बहुत डेप्थ में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बट ये हमारा JavaScript इन 100 डेज है, तो मैं चाहता था फर्स्ट डे आपको पता चले कि क्या कुछ आपको सीखने मिलने वाला है इतना इन डेप्थ में, ठीक है। आई होप गाइस आपको पता चल गया होगा। So now what we need कि हमें ना उनको कंपेयर करना on the basis of their length, है ना, कि लॉन्गेस्ट वर्ड कौन सा है, तो हमें उनका लेंथ पता लगाना है। लेकिन वो हम डायरेक्टली ऐसे तो पता नहीं लगा सकते, है ना, क्योंकि मैं यहाँ पे सॉर्ट डॉट लेंथ नहीं लिख सकता। So now we need to use the comparison function and believe me comparison function बहुत ही ज़्यादा ईजी है। बिहाइंड द सीन तो आई मीन बहुत कुछ होता है उसमें, तो मैं वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स में अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पे जस्ट आपको क्या करना है, एक call back function basically fat arrow function A minus B खत्म। सिर्फ ये आपको ना गाइस चाहो तो आप रट्टा मार लो। सॉर्ट फंक्शन के अंदर अगर आप एक कॉल बैक फंक्शन पास करते हो विथ टू पैरामीटर एंड उसको आप ए माइनस बी या बी माइनस ए या if A is greater than B return one, if B is greater than A return minus one, ये दो तरीके हैं, बस इतना ही है। ये अगर आप समझ गए ना, आपका मतलब दुनिया का जो भी चीज़ को आप सॉर्ट कर सकते हो in ascending order in descending order. सिर्फ मैं इतना लिखता हूँ, अगर मैं इतना लिखता हूँ, इसको क्लीन करके अगर मैं रन करता हूँ कंट्रोल एस सेव करने के बाद, तब आप देखोगे सो गाइस कुछ ना कुछ तो हुआ है। दिस टाइम अगर आप देखोगे तो नाउ डब्लू सबसे पहले आया, फिर टी, फिर टी, फिर जे, सी, ओ, एन। कहीं ना कहीं watch Thapa technical JavaScript course on YouTube.
<laughs> ये तो वही चीज़ है। बट जो भी हो, यहाँ पे हमें कुछ पता क्यों नहीं चल रहा पता है? क्योंकि हमने ए माइनस बी कर दिया, लेकिन हमें सॉर्ट, आई मीन आप सॉर्ट कैसे करोगे इसमें, क्योंकि ऑलरेडी हम तो सॉर्ट कर ही चुके थे वो अल्फा यूनिकोड के बेस पे। सो नाउ हमें क्या करना होगा, जब हम इसको रन करते हैं ना, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा ना गाइस, ये जो वर्ड दिख रहा है हमें इनका अगर लेंथ पता चल जाए तो बहुत ईजिली हम इनको कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये सबसे बेस्ट तभी काम आता है ये। सो हमें यहाँ पे नो मैटर what length लगेगी, बी डॉट लेंथ, बस खत्म। तो ए एंड देन बी जो है ना, आपको इतना दिमाग में नहीं लगाना। बेसिकली फर्स्ट एलिमेंट ए है, सेकंड एलिमेंट बी है, तो वन बाय वन उनका चेक होते जा रहा है। और हम इस बार क्या करें, डायरेक्टली लेंथ के साथ खेल रहे हैं, तो इधर असेंडिंग या तो डिसेंडिंग में आपको आउटपुट आने वाला है। ठीक है, मैं चलता हूँ and boom guys, see this is it. देखो आप खुद देख सकते हो यहाँ पे, देखो यही तो मुझे चाहिए था, राइट। आप देख सकते हो यहाँ पे ओ ऑन डब्लू, तो अब यहाँ पे ना आप ये मत देखिए ओ पहले आता है कि डब्लू पहले आता है, बिल्कुल नहीं। अब आपको सिर्फ लेंथ देखना है। इसमें दो zero, I mean one and then basically दो कैरेक्टर है, इसके अंदर पाँच, इसके अंदर पाँच, पाँच पाँच में भी देखो किस तरीके से course, YouTube, technical and JavaScript. तो मुझे अब ये पता चला चाहे कुछ भी हो जाए, जो सबसे लास्ट एलिमेंट होगा वो सबसे लॉन्गेस्ट वर्ड होने वाला है। तो आप यहाँ पे कर सकते हो ना इस तरीके से रिटर्न वर्ड्स। अब ये एरे है, एरे का अगर लास्ट एलिमेंट फाइंड आउट करना हो तो आप क्या करोगे, अब माइनस वन लिख नहीं सकते, so we have array dot at and then minus one. याद है मैंने आपको अपने कोर्स में बताया था एक्मास्क्रिप्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, now we have this at method, जिसके चलते आप बहुत ईजिली अगर आप करते हो तो इसको अगर मैं चलता हूँ यहाँ पे तो अब आप देख सकते हो कि मुझे अनडिफाइंड आ रहा है। एंड या आई गेस सॉरी, आपको ऐसे नहीं ऐसे लिखना है वो। यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इसको मैं रन करता हूँ फिर से इस तरीके से, and boom guys see we have a JavaScript. ये कहीं ना कहीं अगर आपको ये थोड़ा सा वर्ड आई मीन वेर्ड लग रहा है, तब आप एक काम कीजिए, ये जो A minus B and then B minus A था ना, इसका अपोजिट कर दो, आप बी माइनस ए कर दो, ताकि अब आपको वो डिसेंडिंग ऑर्डर में मिले। तब आपको ना, मैं इसको हटाता हूँ एक बार के लिए, तब देखना क्या होता है। अब ठीक इसका अपोजिट होगा, अब पहले वो छोटे से बड़ा था, अब बड़े से छोटा आपको मिला जाओ। ठीक है, ये तो अब ईजी हो गया आपके लिए कि जो सबसे पहला एलिमेंट है वो आपका सबसे लॉन्गेस्ट होगा। तब आप क्या कर सकते हो, वो जो रिटर्न अभी हमने किया उसके बदले आप इस तरीके से वर्ड्स एंड डायरेक्टली अब आप ये कर सकते हो। ठीक है, ये आई थिंक बहुतों को नहीं आइडिया होगा लास्ट एलिमेंट फाइंड आउट करना, बट फर्स्ट तो आप कर सकते हो, है ना। तो मैं अगर यहाँ चलता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देख लीजिए, आप देख सकते हो वी हैव अ JavaScript. उसी तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो इस तरीके से ऑसम Thapa Technical, है ना। तो ऑसम Thapa Technical आप लिख सकते हो। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो नो मैटर व्हाट, अब हम हमारा लॉजिक खत्म हो गया। अब आप कुछ भी देखो, जो सबसे पहला होगा वो ऑलवेज लॉन्गेस्ट वर्ड होने वाला है। तो आप समझ रहे हो गाइस ये कितना ज़्यादा ऑसम था, राइट। तो ये तो एक तरीका था करने का, लेकिन गाइस इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं। अब मैं आपको एक और तरीका से दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हो with the help of reduce method. So yeah ये था गाइस आज का हमारा फर्स्ट डे का programme. And by the way, ये जो प्रोग्राम है इसको करने के डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे तरीके हैं। ये तो मैंने जस्ट आपको बताया कि स्ट्रिंग को मुझे एरे में कन्वर्ट करना पड़ा ताकि मैं कंपैरिजन फंक्शन यूज़ करूँ, एंड एक बार मैंने उसको एरे में कन्वर्ट कर दी, कंपैरिजन फंक्शन यूज़ कर दिया। मैंने सोचा भी नहीं यहाँ पे ज़्यादा, क्योंकि आप में से बहुतों को अभी भी हजम ही नहीं हो रहा होगा कि ये क्या हो गया यहाँ पे। बट इसके लिए गाइस आपको ये वाला वीडियो देखना पड़ेगा, है ना। लाइक ये है ही ऐसा, ये कंपेरिजन फंक्शन का सीन ही यही है, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे आप लोग एक काम कर सकते थे, ये जो पार्ट है इसको मैं हटाता हूँ, इसको भी मैं हटाता हूँ। ध्यान से देखना, हम इसमें रिड्यूस मेथड यूज़ कर सकते थे, क्योंकि एक बार वो एरे में कन्वर्ट हो गया हमें, क्योंकि लॉन्गेस्ट इट मीन्स सिर्फ एक वर्ड निकालना है। And whenever it comes to like single value, जैसे कि सम ऑफ नंबर या एवरेज फाइंड आउट करना या कुछ भी हो, तो हम रिड्यूस मेथड यूज़ करते हो, राइट। सो इसको मैं रिड्यूस की मदद से भी कर सकता था, जिसमें रिड्यूस ऑब्वियसली सेम यही लॉजिक रहेगा वहाँ पे भी, बट इट, uh, यहाँ पे आपका एक्यूमुलेटर जो जमा होगा, आपका जो भी करंट वर्ड कह दीजिए, है ना। यहाँ पे हम चलेंगे, आ, एक कॉमा देना पड़ेगा यहाँ पे। By the way initial value हम इसको एम्प्टी रख देते हैं, हमें नहीं मालूम क्या इसकी इनिशियल वैल्यू थी, है ना। हम जस्ट क्या करेंगे, आ, ये जो मेरा करंट वर्ड है, ठीक है, करंट वर्ड डॉट उसकी जो लेंथ, क्योंकि ये तो हमें चाहिए, if it is greater than हमारा ये जो एक्यूमुलेटर डॉट लेंथ, समझ रहे हो ना, अगर ऐसा होता है तो ये जो मेरा करंट वर्ड है उसको रिटर्न कर दो, अगर ऐसा नहीं होता तो ये जो एक्यूमुलेटर है उसको रिटर्न कर दो। एंड इनिशियल तो मैंने एम्प्टी दे रखी है यहाँ पे, simple. Let check it out, let check it out, है ना, ये करके देखते हैं। रिटर्न तो मैं कर नहीं रहा हूँ यहाँ पे कुछ, आई गेस इसी को रिटर्न करना पड़ेगा। एक सेकेंड गाइस, इसको हम रिटर्न भी लिख देते हैं क्योंकि फिर आएगा तो नहीं ना। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, या एक सेकेंड, ये इसी का ही कोड है ना, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, इसको क्लीन करता हूँ, कंट्रोल एस से फिर से रन, या बूम गाइस, सी देखिए दो तरीके से कर दिए। तो अब आपको जो अच्छा लगे आप उस पर जा सकते हो, but I recommend to go with this part, क्योंकि whenever it comes to like single value ना, तब हम मोस्टली रिड्यूस ही यूज़ करते हैं। एंड ये करके तो मुझे पता चल गया कि मुझे लेंथ निकालना ही पड़ेगा। आई I mean mean, आप बताओ, लाइक करने के बहुत तरीके, अगर आपको इन दोनों तरीका के अलावा भी दूसरा तरीका मालूम है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि जो भी दूसरे देखेंगे उनकी भी हेल्प हो जाएगी, है ना। इससे मिलके एक साथ हम काम कर सकते हैं। या गाइस दिस इज इट. तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। आपको ये सीरीज को लेके आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड हो उसको लेके भी आप कमेंट जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। आपके मन में जो भी इंटरव्यू क्वेश्चन है या आपसे जो इंटरव्यू क्वेश्चन पूछा गया था कहीं और, अगर आप चाहते हो मैं कवर करूँ तो उसको भी आप कमेंट जरूर कर दीजिएगा। सो, बताना चाहूँगा गाइस, बहुत जल्द मैं रिएक्ट सीरीज लेके आने वाला हूँ, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिएगा। इट जस्ट मैं वेट कर रहा हूँ उनका वर्जन 19 का, एंड बहुत जल्द आने वाला है। सो गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। ये जो मेरे JavaScript के जो कोर्स उसको चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा। अब आप मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.